हीट स्ट्रोक से बुखार, दस्त, उल्टी, आंखों और मुंह सूखने जैसी बीमारियां हो सकती हैं। स्वास्थ्य विभाग के महानिदेशक डॉक्टर रणदीप सिंह पूनिया ने बताया कि सभी सीएमओ को पर्याप्त मात्रा में दवाइयां रखना और बेड ईयर मार्क करने के निर्देश दिए गए हैं। हीट वेव को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने अधिकारियों को क्या-क्या दिशा निर्देश दिए हैं, इस बारे में हरियाणा स्वास्थ्य विभाग के महानिदेशक डॉक्टर रणदीप सिंह पूनिया से खास बातचीत की है हमारे एसोसिएट एडिटर अनिल कुमार ने।
हीट वेव को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने क्या दिशा निर्देश जारी किए हैं, इस मेरे साथ हैं स्वास्थ्य विभाग के महानिदेशक डॉक्टर रणदीप सिंह पुनिया। इनसे जानते हैं कि इन्होंने सीएमओ को क्या दिशा निर्देश जारी किए हैं। जी
देखिए, आप सभी को पता है कि उत्तर भारत में प्रचंड गर्मी पड़ रही है और गर्मी के मौसम के लिए विशेष तैयारियां जो हैं हम लोग मार्च के लास्ट वीक या अप्रैल के फर्स्ट वीक में ही कर लेते हैं। उसमें हम एडवाइजरी भी जारी करते हैं, प्लस में सीएमओज को क्या करना है medical treatment point of view से, वो सारी गाइडलाइन हम दे देते हैं उनको। उसी के तहत हमने उनको निर्देश दिए हैं कि एक तो इससे संबंधित जो दवाइयाँ, जिस तरीके से हमारा आईवी फ्लूइड्स जिसको डेक्सट्रोज और नॉर्मल सलाइन होती हैं जो चढ़ाने वाली दवाइयाँ होती हैं, उसके अलावा दस्त की दवाइयाँ, उल्टी की दवाइयाँ, ओआरएस पैकेट, ये पर्याप्त मात्रा में उनके पास उपलब्ध हों। दूसरा, इमरजेंसी एंड एक्सीडेंट इमरजेंसी जो डिपार्टमेंट है जहाँ शुरुआत में मरीज आता है, उनमें भी एक हाइपरथर्मिया रूम बनाने के लिए हमने बेल बोला है, क्योंकि जब हीट स्ट्रोक किसी व्यक्ति को हो जाता है तो उसकी जो बुखार है वो अनकंट्रोलेबल हो जाती है और इस तरीके से वो दवाइयाँ जो हमारी पैरासीटामोल और पायरेटिक एंटीपायरेटिक दवाइयाँ हैं वो भी काम करना बंद कर देती हैं और उनमें उस समय सिर्फ उनको ठंडे पानी की पट्टियाँ रखना और हाइपरथर्मिया रूम में हाइपोथर्मिया रूम में रखना ही उनका इलाज होता है। तो वो सब एक्शन टेकन भी हमने ले लिए कि सभी ज़िलों ने अपने जिला अस्पतालों में इस प्रकार की रूम्स बना दिए। इसके अतिरिक्त दो बेड या दो या चार जो भी पर्याप्त मात्रा वो समझते हैं, उचित मात्रा समझते हैं, उस संख्या के हिसाब से उनके बेड भी ईयर मार्क, रिजर्व तो नहीं करते हम लोग, ईयर मार्क कर देते हैं ताकि हमारे स्टाफ को पता हो कि अगर हीट स्ट्रोक का केस आना है तो उसको कहाँ पे उन्होंने लिटाना है। वो जो भी नॉर्म्स हमारे होते हैं, गाइडलाइंस होती हैं, उसके अनुसार वो मार्क किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त जो अब गर्मी का मौसम है, गर्मी के मौसम में आपको चूँकि पता है कि गर्मी से भी कई और भी बीमारियां होती हैं, जिन जिस तरीके से आपके कटे हुए फल और सब्जियां जो बिकती हैं उनमें इन्फेक्शन जल्दी होता है, तो उनके लिए भी चेकिंग के लिए उनको बोला है कि जगह जगह जा कर के चेक करें और उन लोगों को, उन रेहड़ी वालों को, दुकानदारों को सतर्क सचेत करें कि वो इस तरीके की चीज़ें जो कटी गड़ी सड़ी जो चीज़ें वो ना बेचें।
डॉक्टर साहब, जिस तरह भी आपने बताया कि हीट स्ट्रोक लगने से टेम्परेचर हो जाता है, इसके अलावा गर्मी के सीज़न में दस्त भी लग रहे हैं और उल्टियाँ भी आ रही हैं, तो इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने क्या कदम उठाए हैं?
देखिए, हीट स्ट्रोक के जो साइन सिम्टम्स उसमें अकेला बुखार नहीं, मैंने आपको बताया कि दस्त भी हो सकते हैं, आपका डिहाइड्रेशन भी हो सकता है, आपका जिसको सूखापन बोलते हैं, मुंह भी की जो, जो है वो भी सूख सकता है आपका, बार बार आपको पानी पीने का दिल करता है। इसके अलावा आंखों भी की बीमारियां भी जो है ना, पसीना वसीना आने के कारण से होता है। परंतु हीट स्ट्रोक से बचने के लिए जो है हमने पर्याप्त तैयारियां उनके इलाज के लिए ज़रूर कर रखी हैं। हीट स्ट्रोक से बचने के लिए आपको खुद को, जो जनता है उसको खुद को सतर्क होना पड़ेगा और उसमें एडवाइजरी हम जो जारी करते हैं वो हम बार बार आईसी एक्टिविटी के मार्फत करते रहते हैं कि व्यक्ति को जो एक पीक टाइम होता है गर्मी का, वो सुबह दस से लेकर चार या ग्यारह से दो मान लीजिए, ये दो प्रकार के समय ऐसे होते हैं। ग्यारह से दो तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी वाला होता है, दस से चार कंपेरेटिवली थोड़ा सा सुबह शाम से ज़्यादा होता है। इस पीरियड को जहाँ तक हो अवॉइड करें कि बाहर ना निकलें। निकलते हैं तो सिर पे आप कपड़ा रखें और पूरी बाजू के आप कपड़े पहनें और उसके बाद ही जाएं। समय समय पर आप शिकंजी पीते रहें, आप पानी पीते रहें, लस्सी पीते रहें और जो जिनमें पानी ज़्यादा होता है ऐसे फ्रूट समय समय पर लेते रहें और सुबह खाली पेट ना निकलें, अपना नाश्ता करके ही निकलें। इस प्रकार की चीज़ें एडवाइजरी हम जारी करते रहते हैं।
ये थे मेरे साथ स्वास्थ्य विभाग के महानिदेशक डॉक्टर रणदीप सिंह पुनिया। इन्होंने बताया कि हीट वेव को लेकर उन्होंने दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी बताया कि हीट स्ट्रोक से क्या-क्या बीमारियां हो सकती हैं। Anil Kumar, total news, Panchkula.